जब आप सब चीज में आगे हैं, आप खुद कहते हैं कि बिहार का शिक्षा व्यवस्था बहुत अच्छा है। जब शिक्षा व्यवस्था बहुत अच्छा था तो आपको के के पाठक को क्यों लानी पड़ गई? अब के के पाठक जब सरकारी स्कूल का निरीक्षण कर रहे हैं तो लगातार नई नई तस्वीरें सामने आ रही है। खुद बिहार के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री जो तेजस्वी यादव हैं, वो खुद जब अस्पतालों का निरीक्षण करने पहुंचते हैं तो उनको बद से बदतर स्थिति दिखती है। क्यों उन तमाम डॉक्टरों पर कार्रवाई नहीं होती है? क्यों उस तरीके का डॉक्टर को आपने हायर कर रखा है? क्यों नए डॉक्टर्स को हायर नहीं किए जा रहे हैं? बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar की आंखें खराब होती है तो आंख बनवाने दिल्ली पहुंच जाते हैं। अब उनके सेक्रेटरी को कोई प्रॉब्लम हुआ तो सीधे पटना के पारस अस्पताल में कुछ दिन पहले भर्ती हो गए और उसके बाद सीधे सीधे दिल्ली एम्बुलेंस से आज रवाना हो गए। देखिए, बात कर रहे हैं बिहार सरकार के चीफ सेक्रेटरी आमिर सुबहानी की। आमिर सुबहानी की दिनों तबीयत जो है वो काफी बिगड़ी हुई है। कुछ दिन पहले एक तस्वीर सामने आई थी जहां बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar जो है वो आमिर सुबहानी से मिलने पारस अस्पताल पहुंचे थे। राजधानी पटना में जो पारस अस्पताल है वो काफी बड़ा अस्पताल है, प्राइवेट अस्पताल है और पैसे की अगर बात की जाए तो काफी पैसे जो है पारस हॉस्पिटल में लगते हैं। काफी पारस हॉस्पिटल की फी जो है वो काफी ज्यादा है। लेकिन शायद आमिर सुबहानी साहब हो या बिहार के मुख्यमंत्री हो या फिर से लालू प्रसाद यादव हो, तमाम जो बिहार के लोग हैं उनके लिए पारस अस्पताल फ्री हो, क्योंकि लगातार ये तमाम लोग जो है वो नजर आते हैं पारस अस्पताल में। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar लगातार लोगों से मिलने पारस अस्पताल ज्यादातर जाते हैं और तस्वीर लगातार सामने भी आती है। देखिए, बिहार का स्वास्थ्य व्यवस्था कहा जाता है कि बहुत बद से बहुत अच्छा है, लेकिन अगर कहा जाए सही मायने में अगर कहा जाए तो बद से बदतर है। अगर बद से बदतर नहीं होती तो प्राइवेट अस्पताल में क्यों किसी को भी क्यों भर्ती होना पड़ता? लालू प्रसाद यादव को सिंगापुर क्यों जाना पड़ता किडनी ट्रांसप्लांट के लिए? देखिए, क्या इंडिया में किडनी ट्रांसप्लांट के लिए कोई जगह नहीं है? बिहार में कोई अस्पताल नहीं है? बिहार के सरकारी अस्पताल जो है वो क्या आपने किस लिए खोल रखा है? क्या बस लोगों को किसी तरीके से काम चलाने के लिए, अगर किसी का तबीयत खराब हो जाता है तो बस ऐसे ही काम चल जाए? क्या आपके अपने डॉक्टर्स पे आपको भरोसा नहीं है? देखिए, ये सवालात इसलिए खड़ा हो रहा है क्योंकि आज आमिर सुबहानी को एयर एम्बुलेंस से दिल्ली जाना पड़ा। पिछले दिनों जब कई तस्वीर सामने आई कि लालू प्रसाद यादव हो या खुद बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar हो, उनकी जब आंखें खराब होती है तो इलाज करवाने वो दिल्ली जाते हैं, आई चेकअप के लिए दिल्ली जाते हैं। ये कब तक चलेगा? जब आप सब चीज में आगे हैं, आप खुद कहते हैं कि बिहार का शिक्षा व्यवस्था बहुत अच्छा है, लेकिन जब शिक्षा व्यवस्था बहुत अच्छा था तो आपको के के पाठक को क्यों लानी पड़ गई? अब के के पाठक जब सरकारी स्कूल का निरीक्षण कर रहे हैं तो लगातार नई नई तस्वीरें सामने आ रही है। खुद बिहार के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री जो तेजस्वी यादव हैं, वो खुद जब अस्पतालों का निरीक्षण करने पहुंचते हैं तो उनको बद से बदतर स्थिति दिखती है। क्यों उन तमाम डॉक्टरों पर कार्रवाई नहीं होती है? क्यों उस तरीके का डॉक्टर को आपने हायर कर रखा है? क्यों नए डॉक्टर्स को हायर नहीं किए जा रहे हैं? क्यों आप लगातार जो है पुराने डॉक्टर्स पे भरोसा जता रहे हैं जब आपको खुद भरोसा नहीं है, जब आप खुद भरोसा बस सिर्फ दिखावा के लिए भरोसा जता रहे हैं? अगर सही मायने में देखा जाए मुख्यमंत्री जी, तो आप जो तमाम आपके जो डॉक्टर्स है, जो आपने खुद सरकारी अस्पतालों में लोगों को बैठा रखा है, उन पर आपका जो है भरोसा क्यों नहीं है? आपके एडिशनल चीफ, माफ कीजिएगा, आपके चीफ सेक्रेटरी का उन पर क्यों भरोसा नहीं है? देखिए, लगातार कहीं ना कहीं ये तस्वीरें इस तरीके के सामने आती है। बिहार सरकार की कोई भी मंत्री हो, अगर उनकी तबीयत बिगड़ जाती है तो वो पीएमसीएच नहीं जाते हैं, एनएमसीएच नहीं जाते हैं, डीएमसीएच नहीं जाते हैं, बल्कि पारस अस्पताल जाते हैं, जो कि कहा जाता है कि पारस अस्पताल में एक दिन की फी जो है वो तकरीबन 20 से 25 हजार रुपए, 50 हजार रुपए तक है। अगर किसी को इलाज करवाना पड़ जाए, कोई एक्सीडेंटल केस है या कोई बड़ा केस है, तो बताया जाता है कि करोड़ों करोड़ों रुपए जो है पारस अस्पताल में खर्च हो जाते हैं। तो क्या जिस अस्पताल में करोड़ों रुपए खर्च होते हैं उनके डॉक्टर्स पे आपको भरोसा है, तो उन्हीं डॉक्टर को, वैसे ही डॉक्टर को बिहार के सरकारी अस्पताल में आप स्थापित क्यों नहीं करते? उस तरह के डॉक्टरों को आप बिहार के सरकारी अस्पताल में क्यों नहीं लाकर जो है लाते, हायर क्यों नहीं करते उस तरीके के डॉक्टरों का? देखिए, लगातार कहीं ना कहीं अब सवालात खड़ा हो रहा है। आज आमिर सुबहानी साहब को क्यों जाना पड़ा दिल्ली? आज अगर पटना में, राजधानी पटना में, दरभंगा में, बिहार में, अगर पूरे बिहार की बात करें, अगर बढ़िया सरकारी हॉस्पिटल होता और विदेश से पढ़े हुए लिखे हुए डॉक्टर्स अगर उस हॉस्पिटल में अगर हायर किए जाते तो शायद आज ये दिन नहीं देखनी पड़ती, और शायद आज आपको भी वो दिन नहीं देखने पड़ते जो आपको आज बेइज्जती महसूस होती है, क्योंकि आप खुद पारस अस्पताल जब जाते होंगे तो आपको बेइज्जती महसूस होती होगी कि हम बिहार के मुखिया हैं और हमारा सरकारी जो अस्पताल है हमको उस पर भरोसा नहीं है, इसलिए हम पारस अस्पताल जाते हैं। कहीं ना कहीं देखिए, सभी लोगों के लिए काफी एक बड़ी शर्मिंदगी जो है, शर्मिंदगी भरी ये तस्वीर है कि आज आमिर सुबहानी साहब को जो है दिल्ली एयर फ्लाइट से जाना पड़ा। खैर, इस तरीके का तमाम अपडेट लगातार आपको देते रहेंगे, लगातार इस तरीके से लपेटते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं हमारे पेज को लाइक फॉलो कर ले, वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को जाकर जरूर सब्सक्राइब करें। आपका अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।